Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे आलू की बिल्कुल नए तरीके की सब्जी। इसे बनाना भी आसान है, एकदम सॉफ्ट बनती है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। और इस आलू की सब्जी को पौष्टिक बनाने के लिए हम इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो इस आलू की सब्जी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। अभी आपको क्या करना है कि इसे छोटे-छोटे पीसेज में काट लेना है। अब इस सब्जी को बनाने के लिए आलू का बहुत ज़्यादा यूज नहीं करना है, एक से दो आलू काफ़ी है। और इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेज में काटने के बाद हम इसे अच्छे से धोकर साफ कर लेंगे और उसके बाद इसे एक मिक्सी जार में डाल देंगे। साथ ही में कुछ लहसुन की कलियां और थोड़ा सा कटा हुआ अदरक भी इसमें डाल देंगे और दो हरी मिर्च भी मैं इसमें डाल रही हूँ। तो चलिए अभी हम क्या करेंगे कि इसे साइड में रखेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया था ना कि चना दाल और मसूर दाल दोनों को एक ही साथ में भिगो कर रखा था चार से पाँच घंटा के लिए, और ये बहुत अच्छे से फूल भी गया है। तो आप चाहें ना तो केवल चना दाल भी ले सकते हैं या फिर चना दाल मूंग दाल ऐसे मिक्स करके भी ले सकते हैं, या फिर मसूर दाल चना दाल मूंग दाल, आपको जो भी दालें पसंद हो ना आप इस तरीके से भिगो कर रख दीजिए। जब ये अच्छे से फूल जाएगा तब इसको अच्छे से साफ कर लेना है धोकर, और उसके बाद क्या करेंगे कि इसे भी इस आलू के साथ ही में डाल देंगे। हम जिस तरीके से आज इस आलू की सब्जी को बना रहे हैं ना, केवल आलू से ये सब्जी नहीं बन पाएगी। और अगर हम इस तरीके से इसमें दाल भी ऐड कर लेंगे तो ये बहुत ज़्यादा पौष्टिक भी हो जाएगा और ये आलू की सब्जी अच्छे से बन भी जाएगी। और इस तरीके से बनाएंगे तो ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। पानी का यूज इसमें बिल्कुल मत कीजिएगा, इसी तरीके से पीस लेंगे क्योंकि आलू के अंदर ना बहुत सारा पानी होता है, तो उसी के साथ ही में ये पीस जाएगा। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है, एकदम फाइन पीस कर मैंने इसको तैयार कर लिया है। अब क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे, यानी कि स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर चाहे तो दोबारा से मिक्सी को एक बार चला सकते हैं। अब क्या करना है कि कोई सा भी एक प्लेट ले लेना है और इसको तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है। और उसके बाद क्या करेंगे कि जो हमने आलू और दाल को पीस कर रखा है उसे इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर देखिए मिक्सी की जार को आपको धोने की ज़रूरत नहीं है, इसे इसी तरीके से रखिएगा, आगे ज़रूरत पड़ेगी हम इसी में आगे की चीज़ें भी पीस लेंगे। तो इस तरीके से स्पून की मदद से इसको चारों तरफ अच्छे से फैला लीजिए। और अब चलते हैं हम इसको स्टीम करने के लिए गैस की तरफ। तो यहाँ पर देखिए गैस पर मैंने पानी रखा था पहले से ही गर्म होने के लिए, और ये अभी गर्म हुआ है, अभी इसमें उबाल नहीं आ रहा है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें इस तरीके से साबुत प्याज को डाल देंगे। मैंने छोटे-छोटे से प्याज और दो मीडियम साइज के प्याज लिए हैं, टोटल पाँच प्याज मैंने यहाँ पर लिए हैं। आपको जितनी ग्रेवी बनानी हो उसके अनुसार आप इसमें प्याज ऐड कर सकते हैं। प्याज को छीलने के बाद अच्छे से धो लीजिएगा, उसके बाद इसमें डालना है, क्योंकि जो हमने इसमें पानी डाला है ना इसका यूज भी हम ग्रेवी में करेंगे। तो सारी चीज़ें अच्छे से धोने के बाद इसमें डालिएगा।
और यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर भी लिए हैं, इसे भी डाल देंगे साबुत ही। और उसके बाद कुछ लहसुन की कलियाँ इसमें डालेंगे और एक छोटा सा टुकड़ा मैंने अदरक का डाला है। और उसके बाद इसमें तीन सूखी लाल मिर्च मैं डाल रही हूँ। तो चलिए इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर से हम जो हमने दाल और आलू को पीस करके प्लेट में रखा है ना, उसे इस तरीके से इसके ऊपर रख देना है, ताकि दोनों काम ना साथ ही में हो जाएगा। इस तरीके से हमें अलग-अलग से इसको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक ही साथ में दो काम हो जाएंगे। तो अब इसे कवर कर दीजिए और सात से आठ मिनट के लिए इसे स्टीम होने दीजिए। और जब तक ये स्टीम हो रहा है हम आगे की तैयारी भी कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने दो से तीन चम्मच दही लिया है। तो चलिए इस दही में हम ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला का पाउडर और थोड़ा सा कसूरी मेथी, और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने दही को अच्छे से फेंट लिया है, अच्छे से मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर सात से आठ मिनट हो गए हैं इसको स्टीम होते हुए, इसे भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से इसको आप टच करके देखेंगे ना, बिल्कुल भी हाथ में ये नहीं चिपकेगा, एकदम ड्राई हो गया है, अच्छे से ये स्टीम होकर के पक गया है। अब हम इसे इस पर से हटा लेते हैं और नीचे हमारा प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक ये सारी चीज़ें भी अच्छे से पक गई हैं। इन्हें भी हम क्या करेंगे कि एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे और जो इसमें पानी बचा हुआ है ना, इसका यूज हम ग्रेवी में करेंगे। तो चलिए इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसे कट कर लेंगे। तो आप अपने मनपसंद के अनुसार किसी भी शेप में इसको काट सकते हैं, छोटे बड़े साइज में इसको काट सकते हैं। अब aalu ki sabji तो हम रेगुलर बनाते ही हैं नॉर्मल तरीके से, लेकिन एक बार आप इस तरीके से बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत टेस्टी सब्जी बनती है। और ये जो हमने कतली बनाई है ना, ये भी बहुत सॉफ्ट बनती है। ये देखिए मैं आपको अभी दिखा रही हूँ ये कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए इसके अंदर आपको जाली भी दिख रही होगी, बहुत ही बढ़िया सा सॉफ्ट बना है। और यहाँ पर देखिए हमने जो प्याज, टमाटर, हरी मिर्च ये सारी चीज़ें बॉईल करके रखा है ना, क्या करेंगे कि टमाटर के ऊपर का पहले छिलका हम हटा लेंगे और उसके बाद हम इसे एक मिक्सी की जार में डालेंगे और इसे पीस लेंगे। तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, इसे इसी तरीके से पीस लीजिएगा। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है। अब चलते हैं हम सब्जी को फटाफट से बना लेते हैं। अब गैस पर एक कढ़ाई रखिए और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने दीजिए। उसके बाद आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं वो डाल दीजिए। और यहाँ पर आप अपने अनुसार तेल कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा कम तेल डाल करके सब्जी बनाती हूँ तो मैंने थोड़ा सा कम ही डाला है। और जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच हम इसमें सौंफ ऐड करेंगे। साथ ही में एक से दो तेज़पत्ता डाल देंगे। और उसके बाद क्या करना है कि आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालना है और साथ में एक छोटी चम्मच हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से तेल में मिक्स कर लेंगे।
तो इस तरीके से हम इसको फटाफट से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें प्याज और टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे और उसके बाद इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें नमक भी ऐड कर लेंगे स्वाद के अनुसार। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और बहुत अच्छे से अब हमें इसे भूनना है। तो इस तरीके से हम इसे कवर करके भूनेंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पर देखिए जब ये इस तरीके से भून जाए तब हम इसमें कुछ सूखे मसाले भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटी चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ किचन किंग मसाला। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप सब्जी मसाला भी डाल सकते हैं या फिर नॉर्मल आप धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले अच्छे से भुन नहीं जाते हैं। और यहाँ पर देखिए मसाले वगैरह सारी चीज़ें ना अच्छे से भुन गई है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेना है और उसके बाद हम इसमें दही ऐड करेंगे, जिसमें हमने गरम मसाला का पाउडर और कसूरी मेथी डाल करके रखा था, वो डाल देंगे इस तरीके से और फटाफट से इसको मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर फ्लेम को एकदम लो रखना है, नहीं तो दही के फटने के चांसेस रहते हैं। और इसे फटाफट से मिक्स करना होता है, तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम दो तीन मिनट के लिए और भून लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने मसाले को दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। अब इस ग्रेवी को थोड़ा सा रिच बनाने के लिए मैं इसमें दो चम्मच मलाई ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो डाल सकते हैं या फिर इसके बगैर भी बना सकते हैं। तो दो से तीन चम्मच मैंने इसमें मलाई डाला है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए और भूनेंगे। तो देखिए जब इस तरीके से तेल सेपरेट होने लगे तब समझ जाइएगा कि मसाले अच्छे से भून गए हैं। अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं वही वाला पानी डाल रही हूँ जो हमने टमाटर और प्याज को बॉईल किया था। तो इसे मिक्स कर लेते हैं और अभी हमें इसमें और पानी डालना है क्योंकि ये अभी बहुत गाढ़ा है। और इस ग्रेवी को ना थोड़ा सा पतला ही रखना है क्योंकि जो हम इसमें कतली डालेंगे ना वो बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है और ग्रेवी आपकी गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए थोड़ा सा पतला ही रखना है, पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालना है। और इसमें एक उबाल आने का वेट करेंगे और जैसे ही इसमें उबाल आएगा हम क्या करेंगे कि इसमें हमने जो कतली बना कर रखी है वो डाल देंगे। अब यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, आप चाहे तो इसे इसी तरीके से कच्चा डाल दीजिए या फिर आप चाहे तो इसको फ्राई करके भी डाल सकते हैं। तो आपकी मर्जी है, आप इस तरीके से बनाइए या फिर फ्राई करके बना सकते हैं। तो सारी कतली को हम इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसे कवर करके दो तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तो चलिए दो तीन मिनट हो गए हैं और हमारी सब्जी अच्छे से पक चुकी है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारी सब्जी बनकर तैयार हुई है और देखने में बिल्कुल लग रहा है ना एकदम पनीर की सब्जी हो और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो इस सब्जी को आप रोटी, पूरी, पराठे या फिर नान या फिर चावल के साथ खाइए, उतना ही टेस्टी लगेगा क्योंकि ये बहुत टेस्टी लगती है।
और फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।